हैंडी दिकोर डोव बनाने वाले हैं वो पतला ना हूँ एकदम perfectly हमारा डोव बनके तयार हो इसलिए हम उसमें पानी बहुत धीरे धीरे एक एक दो दो गून करके मिलाएंगे अब मैं इस डोव को हाथ की मदद से बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसलिए आडाये पतलाई आछे से झाला अच्छे के लेए एक जए से हुनिने काज च्छे सिसे अब मैं उसमें ंटा हूँ इसलिए से कुल व holdsना इसलिए हम इसको बहुत अच्छे से घूते जाएंगेे जिससे कि ये बहुत सॉफ्ट हो जाया Bjr जो भी हम material बनाने वाले हैं उसमें cracks ना हैं और आप बहुत अच्छे से वो सब बना सकें इसलिए हम इसको बहुत अच्छे से गूथेंगे बहुत सॉफ्ट हो जाएगा यह बहुत अच्छा डो बनके आएगा यह देखिए हम लोग जो इस तरीकी से गूथ रहे हैं इसका reason य आ रहे हैं इसका मतलब यह डो हमारा बिल्कुल ready है अब हम इससे कुछ भी काम बना सकते हैं बहुत easily अग्दम finishing के साथ बनके आएगा और हम इसे 2-3 घंटे तक store करके रख सकते हैं या तो हम इसको बहुत घीले कपड़े के अंदर रखेंगे या फिर किसी plastic के अंदर pack करके जिससे ये सही रहें